पदम और मयंक की जोड़ी भेजी गई है WEEKEND WARRIORS की ओर से पहले बल्लेबाजी के लिए। सलामी जोड़ीदार, उद्घाटक बल्लेबाज राहुल रावत को गेंद सौंपी गई है। मैच की पहली बॉल फेंकेंगे। दूसरा प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला शुरू हो रहा है। Rahul Rawat right arm over the wicket, लंबे बॉलिंग रनअप के साथ तालियाँ बजती हुई मैदान पर। WEEKEND WARRIORS VS BUCHKE CONSTRUCTION, दूसरा प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला। टॉस जीतने के बाद पहले फील्डिंग कर रही है BUCHKE CONSTRUCTION। दूसरे प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबले की पहली बॉल राहुल रावत के हाथ में। पदम स्ट्राइकिंग एंड पर, ऑफ स्टंप के बाहर पहली गेंद छोड़ा, विकेट कीपर के हाथ से गेंद छिटकी, रन के लिए दौड़ लगाई। लेग बाय का सिग्नल अंपायर की ओर से। बहुत दूर से दौड़कर आते हैं राहुल रावत। 12 मैचेस रिकॉर्डेड हैं उनके क्रिक हीरोज पर, 13 विकेट, 130 रन बल्ले से बनाए हैं राहुल रावत ने। और यहाँ बल्लेबाजी के लिए मयंक नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर पहुँचे। पदम, पदम नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर आए, मयंक अब सामना करेंगे। मयंक 83 मैच में 1023 रन और 58 विकेट। अधिकतर ऑलराउंडर हैं हर टीम में। कुल 30 फ्रेंचाइजीज, 30 टीमें, 11 दिनों का सफर, 450 प्लेयर्स मैदान पर विभिन्न टीमों की ओर से खेल रहे हैं। सात सात ओवर्स के मैचेस, विजेता टीम को मिलेंगे 1 लाख रुपए और शानदार चमचमाती हुई सी ट्रॉफी। Bhopal Premier League 2024 की पहला संस्करण।
रन नहीं है इस गेंद पर। और पदम वापस आएँगे बल्लेबाजी के सिरे पर। ऑफ़ साइड पर कोई स्लिप पर फील्डर नहीं है, एक short third man, point covers mid off, on side पर एक लॉन्ग ऑन पर फील्डर जाता हुआ, एक फील्डर डीप स्क्वायर लेग पर, short square leg, short mid wicket और शॉर्ट फाइन लेग। ये फ़ील्ड की जमावट। रावत की अगली गेंद, बहुत ही लंबा शॉट। सामने जो स्क्रीन लगी है जहाँ पर मैच देखते हैं आप, सीधे वहाँ पर गेंद टकराई, छह रन। धमाका शुरू पदम के बैट से। WEEKEND WARRIORS छह रन पहले ओवर में। खाता खोलते हुए पदम दो गेंदें खेली हैं, एक छक्का लगाया। राहुल रावत पर प्रेशर बनाया, दूसरा प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला। और अब वो स्टेज आ चुकी है जहाँ से आपकी एक हार, एक गलती आपको इस Bhopal Premier League से बाहर कर देगी। The Dangal story presents Bhopal Premier League, आज सातवां दिन इस टूर्नामेंट का। रावत की धीमी गेंद इस बार slog sweep square leg boundary पर एक और लंबा छक्का। पिछले छक्के से ज़्यादा दूरी तय की शॉट ने। लगातार दो छक्के बैक टू बैक पदम के बैट से। समर्थक प्रसन्न है जो WEEKEND WARRIORS के सपोर्ट में यहाँ पर आए हैं। काफ़ी दोस्त यार और साथ में क्रिकेट खेलने वाले साथी, क्योंकि ये प्लेयर अलग अलग टीमों से खेलते हैं और आज एक अलग टीम से खेल रहे हैं। इनकी सब खिलाड़ियों की टीमें अलग हैं। बहुत कम ऐसे प्लेयर हैं जो एक टीम में खेलते हैं और यहाँ Bhopal Premier League में भी एक ही टीम में है। दो गेंद, दो छक्के, पदम पहुँचे बारह पर, तीन गेंदें खेली हैं। स्कोर है बारह रन जो पदम ने ही बनाए हैं। हैट्रिक छक्के लगेंगे या नहीं? तीसरी बॉल, राहुल रावत। लंबे बॉलिंग रनअप से बढ़िया बॉल, ऑफ़ स्टंप के बाहर फुल लेंथ गेंद। बैट के नीचे से निकलती हुई विकेट कीपर गेंद को सही से कलेक्ट नहीं कर पाए, लेकिन ज़्यादा दूर गेंद नहीं गई, कोई रन नहीं मिला इस गेंद पर। वापसी करते हुए राहुल रावत, प्रेशर बैट्समैन का राहुल रावत के ऊपर। चार गेंदें फेंकी हैं, बारह रन बने हैं। मिड ऑफ़ का फील्डर साथ में बातचीत करता हुआ राहुल रावत से। लगभग 22-23 कदम का बॉलिंग रनअप।
ऑन साइड पर शॉर्ट फाइन लेग के फील्डर की तरफ़ गेंद और गेंदबाजी करने के बाद आप राहुल रावत को देख सकते हैं कि कैसे बिल्कुल बैटिंग करने वाली क्रीज पर पहुँच चुके थे। उत्साहित खिलाड़ी हैं, बहुत ही ऊर्जावान व्यक्तित्व हैं राहुल रावत। लंबा बॉलिंग रनअप है उनका, लेकिन गेंद में उतनी तेज़ी नहीं है जितना लंबा बॉलिंग रनअप है, पर फिर भी इतनी तेज़ी ज़रूर की पिछली गेंद पर रोका रन बनाने से, पिछली दो गेंदों पर रोका रन बनाने से दूसरे सिरे से मयंक आगे आए, थोड़ा हौसला अफजाई की, तारीफ़ की बल्लेबाज पदम की। बाहर शॉर्ट गेंद पुल करने की कोशिश, गेंद ऑफ़ स्टंप के बाहर जाती हुई ज़्यादा जगह नहीं थी, शॉर्ट आर्म पुल करना चाहते थे, ओवर पूरा हुआ। WEEKEND WARRIORS पहले ओवर के बाद है बारह पर और बारह ही रन बनाए हैं बैट्समैन पदम ने। इस टूर्नामेंट में जो सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं वो मोक्ष इलेवन के बल्लेबाज नवीन सिंह चौहान ने बनाए हैं। तीन मैच में 132 रन उन्होंने बनाए, एवरेज 66। तीन मैच में उन्होंने कुल अट्ठासी रन बनाए हैं और एक हाफ़ सेंचुरी भी लगाई है नैश ने। और गेंदबाजी में अरविंद हैं एच एम एकता इलेवन के, जिन्होंने 10 विकेट लिए हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर एस के एंटरप्राइजेस के शिवम, तीन मैच में नौ विकेट, आठ विकेट रितेश सेन के नाम पर अंकुर क्लब के। पहली गेंद बैट के बाहरी किनारे से निकली। ये मुकाबला बहुत ज़्यादा तेज़ गति से खेला जाएगा। आप देख सकते हैं एक एक रन बनाने के लिए किस तरह से मेहनत कराई जा रही है। मयंक ने अपना खाता खोला, जावेद आए हैं बॉलिंग के लिए। अंपायर और विकेट के बीच से जाकर गेंदबाजी करते हैं। आमतौर पर स्पिन गेंदबाजी होती है, लेकिन यहाँ थोड़ा तेज गेंद फेंकते हुए जावेद। स्कोर तेरह रन WEEKEND WARRIORS. फील्डिंग में थोड़ा सा बदलाव, लॉन्ग ऑफ के फील्डर को बुलाया जा रहा है ऑन साइड पर, शॉर्ट मिड ऑन के स्थान पर एक फील्डर है लॉन्ग ऑन बाउंड्री लाइन पर। जावेद की गेंद बिल्कुल पैरों पर, आगे निकले रन के लिए परेशानी में पड़ सकते हैं, फंबल हो गया वहाँ पर शॉर्ट मिड विकेट के फील्डर मिड ऑन के फील्डर से। और ये क्रिकेट जो मैं बात कर रहा था इस मैच की, बहुत तेज गति से खेला जाएगा।
आपस में तालमेल सही नहीं रहा, रन के लिए आगे निकले थे पदम, मना किया नॉन स्ट्राइकिंग एंड से। मयंक ने किस्मत ने साथ दिया क्योंकि पदम विकेट पर गिर गए थे, उसके बाद भी जैसे तैसे लड़खड़ाते हुए अपने आप को क्रीज के अंदर लेकर आए और सुरक्षित। अब देखना है इस स्थिति का कितना वे फ़ायदा उठा पाते हैं अपनी टीम के लिए। तेरह रन, ताकतवर शॉट खेलने की कोशिश कवर्स की तरफ़, गेंद बैट के बाहरी किनारे से लगने के बाद शॉर्ट थर्ड मैन के स्थान पर गई। शॉर्ट फाइन थर्ड मैन के फील्डर ने अपने राइट साइड में जाकर गेंद को फील्ड किया। एक सिंगल रन पदम के खाते में जुड़ा। वे पहुँचे तेरह पर। WEEKEND WARRIORS चौदह रन, कोई विकेट नहीं। अच्छी बॉलिंग अपने पहले ओवर में जावेद के द्वारा। Left arm round the wicket bowling कर रहे हैं। पूरी लंबाई की गेंद, वाइड का इशारा आता हुआ अंपायर की ओर से। तेजी लाने के प्रयास में गेंद को ऑफ़ स्टंप के ज़्यादा बाहर रख बैठे, लेकिन सारे के सारे खिलाड़ी तारीफ़ कर रहे हैं, उत्साह बढ़ा रहे हैं गेंदबाज जावेद का। पंद्रह रन, कोई विकेट नहीं। शॉर्ट गेंद, इंतज़ार, pull shot, mid wicket boundary line पर दर्शकों के ऊपर से गेंद बाउंड्री के बाहर, छह रन। क्या शॉट खेला है बैट्समैन मयंक ने। शॉर्ट ऑफ़ लाइन गेंद बहुत जल्दी पड़ा, तेज गेंद फेंक रहे हैं विकेट पर जावेद। अपने आप को तैयार किया शॉट के लिए और इंतजार इंतजार और उसके बाद गेंद को देखा भी नहीं, क्योंकि जानते थे गेंद जहाँ पर बैठ के टकराई है वहाँ से बाउंड्री के बाहर ही जाएगी। 21 रन WEEKEND WARRIORS, दूसरा ओवर। पहले ओवर में 12 बने हैं। हवा में गेंद, पॉइंट के फील्डर देख रहे थे कि गेंद कब घूमकर उनकी तरफ़ आएगी। प्रयास नहीं किया, जानते थे कि उनसे बहुत ज़्यादा आगे गेंद ने टप्पा खाया है। मयंक का निजी स्कोर हुआ आठ, पदम खेल रहे हैं तेरह पर। WEEKEND WARRIORS 22 run target set करते हुए। दूसरे ओवर की लास्ट बॉल यानी पावर प्ले की अंतिम बॉल, फिर से एक फील्डर को <laughs> मिड ऑन पर लाया जा रहा है पदम के लिए। इस बार तेज गेंद, शॉर्ट गेंद, पुल शॉट, एक बार फिर दर्शक गेंद को उठाकर लाएँगे, बहुत दूर गेंद को पहुंचाया। छह रन पदम के बैट से। दो ओवर के बाद स्कोर है 28 रन। धमाके मैदान पर होते हुए पहले ओवर में 12, दूसरे में 16। WEEKEND WARRIORS दो ओवर के बाद 14 रन प्रति ओवर के औसत के साथ 28 बगैर किसी नुकसान के। पदम खेल रहे हैं 19 पर, 9 गेंदें खेली है, तीन छक्के अभी तक लगाए हैं। मयंक उनका साथ दे रहे हैं, एक छक्के की मदद से आठ रन बनाकर जो उन्होंने केवल तीन गेंदों पर बनाए हैं। Strike rate two double six Mayank का और पदम का टू डबल वन। ऐसे ही बल्लेबाजी चलती रही तो WEEKEND WARRIORS एक अच्छे स्कोर की तरफ पहुँच पाएगा, लेकिन अभी पाँच ओवर बाकी, बहुत कश्मकशपूर्ण मुकाबला होगा। राहुल रावत एक ओवर बारह रन कोई विकेट नहीं, जावेद एक ओवर सोलह रन कोई विकेट नहीं और अपने कोटे का अंतिम ओवर फेंकेंगे राहुल रावत। लंबा बॉलिंग रनअप, कप्तान के साथ बातचीत, कवर्स पर आते हुए वापस कप्तान।
Anurag Buchke wicket keeper. Rahul थोड़ा सा धीमी गेंद, विकेट कीपर गॉड बिहाइंड की अपील करते हुए, लेकिन स्क्वायर लेग अंपायर पर कोई प्रभाव नहीं इस अपील का। पहली गेंद डॉट, पदम और मयंक की जोड़ी 28 रन बना चुकी है। मयंक सामने आठ रन बनाकर खेल रहे हैं, चार गेंदें उन्होंने खेली हैं। राहुल रावत ऑफ़ स्टंप के बाहर पिच होने के बाद और बाहर की तरफ़ जाती हुई मयंक ने ऊपर अपने ऊपर नियंत्रण रखा, धैर्य दिखाया, संयम दिखाया और गेंद को छोड़ दिया अंपायर के निर्णय के लिए। एक वाइड का रन टीम के स्कोर को 29 पर पहुंचाता हुआ। तीसरा ओवर, दूसरा प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला, the Dangal story presents Bhopal premier league 2024 पहले संस्करण का। विकेट के पीछे अनुराग बुचके ओनर हैं BUCHKE CONSTRUCTION के, और यहाँ रनअप और मेरे को लगता है कि ज्यादा बढ़ा लिया है राहुल रावत ने। स्टंप की लाइन में गेंद, लॉफ्टेड शॉट, जो दर्शक बैठे थे वो गेंद को देख रहे हैं, गेंद बाउंड्री के बाहर, छह रन। स्टंप लाइन पे बॉल और उसे छह रन के लिए मैदान के बाहर डिस्पैच किया बैट्समैन मयंक ने। चौदह पर पहुँचे मयंक, दूसरा छक्का उनके बैट से निकला। WEEKEND WARRIORS 35, कोई विकेट नहीं। अभी तक ऑफ स्टंप के बाहर गेंदबाजी चल रही थी, इस बार शफल होते हुए ऑफ स्टंप की तरफ आए और बिल्कुल सामने ऑफ स्टंप पर गेंद को पाया और वहाँ से गेंद को बहुत ही ताकत के साथ खेल दिया छह रन के लिए। कुल मिला के पाँच छक्के अभी तक लग चुके हैं WEEKEND WARRIORS की पारी में। बहुत ही शानदार बल्लेबाजी, अच्छी शुरुआत WEEKEND WARRIORS की। और हम आपको बता चुके हैं ग्रुप एच से पहले नंबर पर रहकर क्वालिफाई किया है WEEKEND WARRIORS ने, जिन्होंने दो मैच खेले, दोनों में जीत हासिल की, चार पॉइंट्स उन्होंने बनाए। तीन टीमें थी इस ग्रुप में, जो दूसरी टीम उनके बाद रही थी वो थी रेड अलर्ट इलेवन, जो आज प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबले में अंकुर क्लब से अपना मुकाबला खो बैठी थी। बहुत शानदार शॉट, 35 रन स्कोर, 2.2 ओवर का खेल हुआ है। दोनों ही टीमें बहुत ही मजबूत टीमें हैं। बैट्समैन से रिक्वेस्ट है हर बॉल के बाद बॉल चेक ना करें आप, अतिरिक्त समय व्यर्थ ना गंवाएँ, क्योंकि बहुत देर होती रहती है हर मैच में। तो आपसे रिक्वेस्ट है आप जो मैच का फ्लो है उसे बनाए रखें।
चौदह पर मयंक, पाँच गेंदें खेली हैं। रावत की बॉल हवा में और खुद मयंक रावत गेंद के नीचे कैच हाथ से छूट गया। अच्छी पोजीशन पर पहुँच गए थे, लेकिन इस कैच को नहीं पकड़ पाए। जीवनदान मिला बैट्समैन मयंक को। बड़ा शॉट लगाने की चेष्टा, बैट के एज से गेंद लगी, काफ़ी देर हवा में रही। गेंदबाज राहुल रावत गेंद के नीचे आ गए थे और आराम से कैच पकड़कर ऐसा लगता है ज़मीन पर जाना चाहते थे, लेकिन उस प्रयास में गेंद उनके हाथ से छिटक गई। मौका हाथ से गया। और इस बार रिवर्स हिट पॉइंट के फील्डर के पास सीधा शॉट। और आप देखें किस तरह से रन मिलता है आपको यदि आपकी किस्मत साथ रहे। रिवर्स हिट लिया था पदम ने, गेंद पहुँची पॉइंट फील्डर के पास, उन्होंने गेंद को फील्ड किया। नॉन स्ट्राइकिंग एंड के बैट्समैन आगे निकल कर आ गए थे। जब थ्रो आया तो वो विकेट पर नहीं लगा, पीछे जो बैकअप कर रहे थे प्लेयर वो भी गेंद को नहीं रोक पाए और जो रन मिलना था आखिरकार, जो किस्मत में रन था वो मिल ही गया। पदम पहुँचे 20 पर, 10 गेंदें खेली हैं, तीन छक्के लगाए और वापस मयंक स्ट्राइकिंग एंड पर। मयंक दो छक्के लगा चुके हैं, पंद्रह पर खेल रहे हैं, छह गेंदें खेली हैं उन्होंने और उनके सामने राहुल रावत, ये उनके कोटे का अंतिम ओवर है। बहुत लंबे बॉलिंग रनअप के साथ गेंदबाजी करते हैं। अब रनअप थोड़ा सा छोटा किया उन्होंने। अच्छी बॉलिंग, अच्छी बॉलिंग, रनअप कम किया तो सही जगह और दिशा में गेंदबाजी, डॉट के साथ थोड़ा सा अपना आत्मविश्वास वापस हासिल किया उन्होंने। ये ओवर अभी तक इसमें कुल मिला के नौ रन बने हैं। अच्छी बॉलिंग की है मयंक ने अपने दूसरे ओवर, राहुल रावत ने अपने दूसरे ओवर में। एक दशमलव पांच ओवर, कोई मेडन नहीं, इक्कीस रन, कोई विकेट नहीं। इस बार धीमी गेंद, रिवर्स हेड, जोखिम उठाया और वो जोखिम हाथ से चला गया। यदि सीधे बल्ले से मिड विकेट पर गेंद को मारते तो शायद छह रन मिलते। अतिरिक्त प्रयास मयंक का, धीमी गेंद, चेंज ऑफ पेस का मिश्रण और आउट होकर मैदान से बाहर जाएँगे पहले विकेट के रूप में WEEKEND WARRIORS के opener batsman Mayank catch out हुए। Caught Kshitij Singh bowled Rahul Rawat, पंद्रह रन, आठ गेंदें खेली, दो छक्के लगाए और WEEKEND WARRIORS सैंतीस पर एक, तीन ओवर के बाद। पहले ओवर में बारह, दूसरे में सोलह, तीसरे में नौ। अच्छी वापसी करते हुए BUCHKE CONSTRUCTIONS के खिलाड़ी, उनके कप्तान ने आज टॉस जीता, पहले फील्डिंग करने का फैसला लिया। पहले दो ओवर में कुल 28 रन बन चुके थे, लेकिन तीसरे ओवर में राहुल रावत ने एक विकेट लिया। हालाँकि एक विकेट और भी ले सकते थे, पर गेंद उनके हाथ से छिटक गई, कैच मिस कर दिया। और मंच पर बैठे हुए श्रीमान अंश, युवा नेतृत्व और युवा नेता भारतीय जनता पार्टी के, जो निरंतर लोगों को एकत्रित करते रहते हैं और युवाओं को जो ऊर्जा है उसे सही दिशा में ले जाने का प्रयास उनका निरंतर रहता है। समाज में चाहे खेल की बात हो, सामाजिक कार्यक्रमों की बात हो, हर क्षेत्र में वे अपना योगदान देते हैं। और झीलों का शहर भोपाल, जो मध्य प्रदेश की राजधानी है, उसमें युवाओं का एक अलग ही नेतृत्व उनके द्वारा किया जा रहा है। दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत इस अंकुर खेल मैदान पर, जो दूधिया रोशनी से नहाया हुआ मैदान। तीन ओवर, सैंतीस रन, एक विकेट। सौरभ मांझी, चौथा ओवर, पारी का 27 मैच में 26 विकेट, पाँच रन देकर चार विकेट उनकी बेस्ट बॉलिंग अभी तक इन मैचेस में। Right arm over the wicket, off stump के बाहर तेज गेंद, अंपायर वाइड का सिग्नल देंगे आदिल। लेकिन एक बात इस समय बहुत अच्छी नजर आ रही है BUCHKE CONSTRUCTIONS के टीम में, जो हर गेंद पर तारीफ करते हैं गेंदबाज की, एक दूसरे का उत्साह बढ़ाते हैं, जो बहुत आवश्यक रहता है टीम गेम में। आप कभी भी किसी खिलाड़ी को निराश न होने दें, उसकी हौसला अफजाई करते रहें, उसे प्रेरित करते रहें अच्छा खेल खेलने के लिए। अड़तीस पर एक। शॉर्ट गेंद, सही तरह से गेंद को कनेक्ट नहीं कर पाए, मौका बहुत अच्छा था। कप्तान राजेश मांझी ने मैदान संभाला है। 21 पर पहुँचे पदम, 11 गेंदें खेली, तीन छक्के लगाए और अब कप्तान राजेश मांझी सामना करेंगे गेंदबाज सौरभ का। नए गेंदबाज हैं सौरभ और नए बल्लेबाज हैं कप्तान राजेश। 39 फॉर 1। एक बार फिर से धीमी गेंद के साथ रोकते हुए, ज्यादा बड़ा बॉलिंग रनअप नहीं है, लेकिन जो अनुभव है क्रिकेट खेलने का वो बहुत अच्छा सौरभ के पास। शॉर्ट ऑफ गुड लेंथ गेंद, थोड़ा सा खींची हुई गेंद, बैट्समैन ने बायां कदम बाहर निकाला था, मिड विकेट पर शॉट खेलने की चेष्टा की, लेकिन पूरी तरह से परास्त हुए। एक और धीमी गेंद, लेकिन इस बार ऑफ स्टंप के बहुत बाहर जाती हुई अंपायर की तरफ देखने के बाद थोड़ा सा निराशा व्यक्त की गेंदबाज सौरभ ने, लेकिन वे जानते थे कि टप्पा खाने के बाद कितनी ज्यादा गेंद उनकी बाहर चली गई थी। नॉन स्ट्राइकिंग एंड से पदम ने आकर बताया कप्तान राजेश को कि किस तरह से गेंदबाजी करते हैं और आप क्या गलती कर रहे हैं। 40 रन एक विकेट, चौथा ओवर, 3.2 ओवर हुए हैं, इस ओवर में 3 रन बने हैं। फिर से उसी लंबाई की गेंद, शॉर्ट ऑफ गुड लेंथ गेंद, बैट्समैन को रोकते हुए रन बनाने से अच्छी बॉलिंग, डॉट बॉल। कप्तान राजेश अपने पहले रन की तलाश करते हुए।
इस बार तेज गेंद, हवा में शॉट, लॉन्ग ऑन का फील्डर गेंद के नीचे और इस तरह से दूसरा झटका लगा WEEKEND WARRIORS को 40 की रन संख्या पर। कप्तान राजेश कॉट मयूर, बोल्ड सौरभ शून्य, दो बैट्समैन आउट हुए हैं, एक विकेट हासिल किया है राहुल रावत ने और अब एक विकेट सौरभ के नाम पर। पहला ओवर है सौरभ का और पहले ही ओवर में एक विकेट उन्होंने अर्जित कर लिया है अपनी टीम के लिए। रितेश वर्मा विकेट के बहुत नजदीक जाकर खड़े हुए हैं। 40 पे 2। फुल टॉस गेंद, सही कनेक्शन नहीं कर पाए इस गेंद के साथ, न्याय नहीं कर पाए एक तरह से ये कह सकते हैं आप, और शायद उम्मीद नहीं होगी रितेश वेस्ट हाइट की नो बॉल चेक करने का कहा है अंपायर ने, क्योंकि फुल टॉस बॉल थी। रितेश एक रन बना चुके हैं और इस गेंद के बाद जो टीवी अंपायर का निर्णय आएगा उसके बाद पता लगेगा कि यदि ये लीगल बॉल है तो एक ही रन मिलेगा और यदि लीगल बॉल नहीं है तो नो बॉल पर एक रन आएगा और अगली बॉल फ्री हिट वाली हो जाएगी। WEEKEND WARRIORS इस समय इकतालीस पे दो, मयंक कॉट क्षितिज सिंह, बोल्ड राहुल रावत पंद्रह रन, कप्तान राजेश बगैर खाता खोले आउट हुए, caught Mayur, bowled Saurabh. No ball, तो एक रन मिलेगा और अतिरिक्त का नो बॉल का और फ्री हिट वाली बॉल, अंपायर का इशारा फ्री हिट। पदम सामने गेंदबाज के 21 रन बना चुके हैं, फ्री हिट वाली बॉल, तेज गेंद, तेज बल्ला चलाया, गेंद जाएगी वाइडिश मिड ऑन बाउंड्री लाइन की तरफ छह रनों के लिए। बहुत ही धमाकेदार शॉट, ओवर पिच गेंद, धमाका किया बैट्समैन पदम ने, तीसरा छक्का उनके बैट से, चौथा छक्का। 27 पर पहुँचे पदम, स्कोर पहुँचा 48, दो विकेट के नुकसान पर चार ओवर के पूरा होने के बाद।
ग्यारह रन बनाकर इस ओवर को थोड़ा सा अच्छा किया अपने लिए WEEKEND WARRIORS के बल्लेबाजों ने। पिछला ओवर नौ रन वाला था, उसके पहले सोलह रन, उसके पहले बारह रन वाला ओवर। तो ज़रूरत थी इस ओवर में कुछ रनों की और पदम ने लास्ट बॉल पर छक्का लगाया। स्ट्राइक हालाँकि उनके पास नहीं रहेगी, पर टीम को छह रन दिए और अपने खाते में छह रन जोड़े। तेरह गेंद पर सत्ताईस, चार छक्कों की मदद से WEEKEND WARRIORS के बल्लेबाज पदम। सौरभ का ओवर ग्यारह रन वाला, एक ओवर कोई मेडल नहीं, ग्यारह रन और कोई विकेट नहीं। लास्ट बॉल, फ्री हिट वाली बॉल जिस पर छह रन आए। बैट्समैन पदम तैयार हैं। इस बार low full toss, slog sweep, mid wicket boundary पर दर्शकों के पास गेंद को पहुँचाया। दो छक्के बैक टू बैट पदम के बैट से। शानदार बल्लेबाजी। स्कोर पहुँचा पचास रन के बाद चौवन रन, चार ओवर चौवन रन और दो विकेट। अपने पचास रन चार ओवर के खेल में पूरे कर लिए हैं WEEKEND WARRIORS ने। तो ऐसा लग रहा है कि ये जो स्कोर है लगभग 80 से ऊपर जाना चाहिए। अब तीन ओवर उनके पास बच रहे हैं। इस समय रन औसत है उनका तेरह दशमलव पाँच शून्य। पदम खेल रहे हैं चौंतीस की रन संख्या पर। चौदह गेंदों का सामना किया, चार छक्के उन्होंने लगाए हैं। उनके अलावा दो छक्के लगाए मयंक ने और अब रितेश को बल्लेबाजी के सिरे पर आना है और देखना है किस तरह से बल्लेबाजी करते हैं रितेश। ये काम किया। नया ओवर शुरू, पहली गेंद शॉट। क्षितिज को बुलाया है बॉलिंग के लिए, जिन्होंने एक कैच पकड़ा था मयंक का। क्षितिज सिंह पहली गेंद शॉट, जिसे कनेक्ट नहीं कर पाए बैट्समैन। और स्कोर अभी भी चौवन रन, दो विकेट के नुकसान पर। क्षितिज, नए बॉलर ऊपर गेंद, बैट के नीचे से निकलती हुई कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। बढ़िया बॉलिंग, पहली दो गेंदें डॉट। क्षितिज सिंह आए हैं, दस रन देकर एक विकेट, इकोनॉमी ग्यारह की। ज़्यादा मैचेस ऑनलाइन क्रिक हीरोज़ पर उनके दर्ज नहीं हैं, लेकिन इस समय the Dangal story present Bhopal premier league में प्रतिनिधित्व करते हुए BUCHKE CONSTRUCTIONS का और अच्छा खेल अभी तक इस प्रतियोगिता में उन्होंने दिखाया है। एक अच्छे ऑलराउंडर हैं टीम के। चौथे बॉलर हैं Kshitij Singh. Right arm over the wicket, एक और बिल्कुल जड़ में फेंकी हुई गेंद, बहुत बढ़िया बॉलिंग। और गेंदबाज को मालूम है कि बल्लेबाज काफ़ी ज़्यादा पीछे हटकर खड़ा है तो उसके पास ज़्यादा अवसर नहीं है। गेंद की लाइन लेंथ आपको बिल्कुल मेंटेन करनी होगी। पैरों पर गेंद दी जाए, बैट्समैन बल्ला पीछे की तरफ नहीं कर पाएगा, उसे बल्ला अपने चेहरे के सामने से ही लाना पड़ेगा शॉट खेलने के लिए। पचपन दो विकेट पर। बैट का बाहरी किनारा, कप्तान के हाथ में गेंद पहुंचती हुई, विकेट गिरा कॉट बिहाइंड के रूप में WEEKEND WARRIORS को तीसरा झटका पचपन की रन संख्या पर। अनुराग बुचके ने कैच पकड़ा, तीसरा विकेट गिरा WEEKEND WARRIORS का। स्कोर है इस समय पचपन रन। एक झटका और टीम के लिए, स्कोर में कोई इजाफा नहीं, एक विकेट गिरा। बार एक फिर से अच्छी गेंद, बिल्कुल यॉर्कर लेंथ, ज़्यादा जगह नहीं, कवर्स की तरफ आते हुए लॉन्ग ऑफ के फील्डर ने गेंद को संभाला। तब तक एक सिंगल रन आ चुका था टीम के लिए और अपने लिए हर्ष आए हैं बैटिंग के लिए। कुंजन फुल टॉस गेंद, दो फील्डर के बीच में गेंद को खेला जरूर, लेकिन लॉन्ग ऑन के फील्डर को आप देखें किस तेजी के साथ दौड़ते हुए गए, उसी एक्शन में गेंद को थ्रो किया। अपने साथियों की शानदार तालियों को समेटते हुए अपने अंदर। WEEKEND WARRIORS पांच ओवर के बाद सत्तावन, तीन विकेट के नुकसान पर। एक अच्छा ओवर पूरा किया जिसमें केवल।
तीन विकेट, बेस्ट बॉलिंग उनकी। छठे ओवर की शुरुआत, शॉर्ट स्क्वायर लेग पर थोड़ा लॉन्ग ऑन बाउंड्री लाइन पर एक और लंबा छक्का आता हुआ WEEKEND WARRIORS की ओर से। जिस तरह के स्ट्रोकों की जरूरत है, पैंसठ रन तीन विकेट पर WEEKEND WARRIORS, पांच दशमलव तीन ओवर का खेल पूरा। पिछले ओवर में स्कोर था सत्तावन रन, इस समय स्कोर पहुंच चुका है पैंसठ रनों पर, आठ रन आ चुके हैं। एक बहुत ही शानदार छक्का मैदान पर WEEKEND WARRIORS के बल्लेबाज के बल्ले से आता हुआ। कुल मिला के नौ गेंदें बाकी बची हैं। एक अच्छा स्कोर आ चुका है अभी तक WEEKEND WARRIORS का। The Dangal Story presents Bhopal Premier League का ये दूसरा प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला, पहली पारी चलती हुई। स्कोर है पैंसठ, तीन विकेट पर WEEKEND WARRIORS। एक और कोशिश ऑफ स्टंप के बाहर तेज गेंद रखते हुए थोड़ा सा घुमाव गेंद में लाए। डॉट बॉल, पिछली गेंद पर छक्का लगा, अगली ही गेंद को पूरे आत्मविश्वास के साथ फेंका जो डॉट बॉल की बॉलर धनवंत सिंह, पहला ओवर है उनका, आठ रन आ चुके हैं अभी तक। एक और शॉर्ट गेंद इस बार पुल शॉट वाइडिश में डाउन बाउंड्री लाइन पर दर्शक ने गेंद को संभाला। गेंद बाउंड्री के बाहर, दो छक्के इस ओवर में। इकहत्तर पर पहुँचा WEEKEND WARRIORS, तीन विकेट के नुकसान पर, पाँच दशमलव पाँच ओवर का खेल। और यहाँ से मोमेंटम हासिल करते हुए पिछले ओवर में केवल तीन रन बने थे तो उस ओवर की भरपाई करनी थी। वो काम बहुत अच्छी तरह से करते हुए बैट्समैन रितेश। इकहत्तर रन, तीन विकेट, मैदान पर खामोशी। धनवंत धीमी गेंद शरीर की तरफ़, कोई रन नहीं इस गेंद पर। ओवर पूरा हुआ, छह ओवर का खेल पूरा। छह ओवर के बाद WEEKEND WARRIORS इकहत्तर रन, तीन विकेट के नुकसान पर। एक अच्छा ओवर बनाया, चौदह रन इस ओवर में अर्जित किए WEEKEND WARRIORS के बल्लेबाजों ने। धनवंत एक ओवर, कोई मेडन नहीं, चौदह रन और कोई विकेट नहीं। लास्ट ओवर, लास्ट छह बॉल। राहुल रावत ने दो ओवर कर लिए हैं, इक्कीस रन दिए, एक विकेट। मिलकर एक रन दौड़कर बनाया। रितेश और कुंजन विकेट पर हैं। एक रन के इजाफे के साथ रितेश पहुँचे चौदह पर और WEEKEND WARRIORS पहुँचा बहत्तर की रन संख्या पर। पाँच गेंदे बाकी, स्कोर बहत्तर। देखना है कितने बड़े स्ट्रोक आते हैं कुंजन सामने, गेंदबाज क्षितिज के। एक और बढ़िया बॉल, हेलीकॉप्टर शॉट से गेंद को विकेट के अंदर जाने से निकालना चाहते थे, सफल तो हुए लेकिन रन के लिए कोई उन्होंने ज़रूरत नहीं समझी, दौड़ने से मना किया। ये कमाल है गेंदबाज क्षितिज का, जिन्होंने अपना एक ओवर किया था, उसमें केवल तीन रन बनाने दिए थे और WEEKEND WARRIORS को थोड़ा दबाव में ले आए थे उस ओवर के बाद, लेकिन पिछला ओवर चौदह रन बनाकर इस मुकाबले में फिर से अपना मोमेंटम हासिल करती हुई अंतिम समय में WEEKEND WARRIORS. छह दशमलव दो ओवर, तिहत्तर पे बहत्तर पे तीन।
हवाई fire wide mid on boundary पर, गेंद बाउंड्री के बाहर, छह रन। जगह पर खड़े थे, स्टंप लाइन में गेंद आई और गेंद को भेज दिया लॉन्ग ऑन बाउंड्री लाइन पर छह रनों के लिए। बीस पर पहुँचे रितेश, टीम का स्कोर पहुँचा अठहत्तर, तीन विकेट के नुकसान पर। तीन गेंदें बाकी बची है, चुनौतीपूर्ण स्कोर अर्जित कर लिया है WEEKEND WARRIORS ने। दोनों टीमें अभी तक अविजित इस टूर्नामेंट में। एक और वही प्रयास, लेकिन गेंदबाज की तारीफ करनी होगी। तेजी के साथ गेंद को बिल्कुल पैरों की तरफ रखा, ज्यादा एलिवेशन नहीं दिया बल्ले का कि बैट्समैन एलिवेशन के साथ शॉट खेल सकें। एक सिंगल रन 21 पर पहुंचाता हुआ रितेश को और WEEKEND WARRIORS को 79 पर। दो बॉल 79 से रन संख्या कहां ठहरती है WEEKEND WARRIORS की। लो फुल टॉस, एक सिंगल और आएगा, स्ट्राइकिंग एंड पर रहेंगे बल्लेबाज रितेश, अंतिम गेंद का सामना करेंगे। और यहाँ WEEKEND WARRIORS धीरे धीरे इस ओवर में इकहत्तर से टीम की रन संख्या को 80 पर ले आए हैं। 9 रन बन चुके हैं इस लास्ट ओवर की 5 गेंदों पर। लास्ट बॉल WEEKEND WARRIORS की पारी की। रितेश सामने 21 पर, क्षितिज बॉलर, बैट का भीतरी किनारा, शॉर्ट फाइन लेग के फील्डर ने गेंद को फील्ड किया और तेजी के साथ अपने आप को क्रीज के अंदर लेकर आए। तो अंतिम ओवर में कुल मिला के 11 रन बने, इक्यासी रन 7 ओवर के पूरा होने के बाद 3 विकेट के नुकसान पर। जो बल्लेबाजी रही है WEEKEND WARRIORS, जिन्हें पहले बल्लेबाजी करने का निमंत्रण दिया BUCHKE CONSTRUCTIONS के कप्तान ने, पदम ने 35 बनाए, मयंक ने बनाए 15, उसके बाद कप्तान राजेश बगैर खाता खोले आउट हुए, रितेश नाबाद रहे 22 रन बनाए, 10 गेंद का सामना किया, 3 छक्के लगाए। कुंजन ने 4 रन नाबाद बनाए, 4 गेंदों का ही उन्होंने सामना किया। 5 अतिरिक्त मिले WEEKEND WARRIORS को, जिसमें 4 वाइड के 1 नो बॉल का रन, और इस तरह से 11.57 रन प्रति ओवर के औसत के साथ इक्यासी तीन विकेट पर यह स्थिति रही है WEEKEND WARRIORS की। गेंदबाजी राहुल रावत 2 ओवर कोई मेडन नहीं, 21 रन 1 विकेट। जावेद 1 ओवर 16 रन कोई विकेट नहीं। सौरभ 1 ओवर 17 रन 1 विकेट। क्षितिज 2 ओवर 13 रन 1 विकेट और धनवंत 1 ओवर 14 रन कोई विकेट नहीं। जो बैट्समैन आउट हुए, मयंक आउट हुए।
मयूर और राहुल रावत ओपनर बैट्समैन मैदान पर भेजे गए हैं BUCHKE CONSTRUCTION की ओर से। आज पहले फील्डिंग करने का फैसला किया, यानी कि टारगेट चेस करना पसंद किया BUCHKE CONSTRUCTION के कप्तान ने, और देखना है उनकी बल्लेबाजी में कितनी गहराई है। स्ट्राइकिंग एंड पर मयूर, गेंदबाजी करेंगे मयंक। पहली बॉल इस पारी की, पहली गेंद तेज हवा में उछाल कर खेलना चाहते थे गेंद को स्क्वायर लेग की तरफ, बैट से टकराने के बाद गेंद शरीर पर टकराई, कोई रन नहीं आया पहली गेंद पर। तीन चार फील्डर दौड़े गेंद को उठाने के लिए। नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर है राहुल रावत, आज जिन्होंने दो ओवर किए, 21 रन देकर एक विकेट लिया। कुछ समझाया जाकर उन्होंने अपने साथी कप्तान मयूर को। और इस बार शफल होते हुए निकले थे ऑफ स्टंप की तरफ, गेंद राउंड the leg stump पर टकराई, पहला झटका दूसरी ही गेंद पर। BUCHKE CONSTRUCTION की शुरुआत अच्छी नहीं रही, कप्तान बगैर खाता खोले आउट होकर मैदान से बाहर। दूसरी गेंद पर पहला झटका, अभी स्कोर बनना शुरू नहीं हुआ है और BUCHKE CONSTRUCTION एक विकेट खो चुकी है, वो भी अपने कप्तान का। नंबर तीन पर मयूर के स्थान पर बैटिंग के लिए भेजा गया है। अब देखना है कौन सा बल्लेबाज आता है बल्लेबाजी के लिए। खुशियां मनाते हुए WEEKEND WARRIORS के खिलाड़ी जानते हैं कि कितना अहम मुकाबला है। अभी तक कोई भी मैच नहीं हारी है दोनों ही टीमें, लेकिन आज इस मैच का जो परिणाम आएगा वो एक टीम के लिए खुशी लेकर आएगा और एक टीम इस टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी। यानी Bhopal Premier League 2024 उनके लिए ये अंतिम सफर रहेगा। अभिषेक सिंह चंदेल 180 के स्ट्राइक रेट से रन बनाने वाले बैट्समैन नंबर तीन पर एक तरह से ओपनर ही कहा जाएगा क्योंकि दो ही गेंद का अभी तक खेल हुआ है और अभिषेक सिंह चंदेल आ रहे हैं बैटिंग के लिए। नए उत्साह के साथ बॉलिंग मार्क पर गेंदबाज मयंक, दूसरी ही गेंद पर एक विकेट लिया, बोल्ड किया विपक्षी टीम के कप्तान को। पारी की तीसरी ball, right arm over the wicket, जगह पर खड़े होकर ड्राइव किया गेंद को। मिड ऑन पर एक फील्डर स्पेशली रखा गया है।
शॉर्ट वाइडिश मिड ऑन पर फील्डर, उनके बाद पीछे भी एक फील्डर है लॉन्ग ऑन बाउंड्री लाइन पर और एक फील्डर डीप इस मिड विकेट बाउंड्री पर। दो फील्डर जो सर्कल के बाहर हैं, डीप मिड विकेट और लॉन्ग ऑन। इस बार कवर्स के फील्डर के ऊपर से ओवर पिच गेंद ऑफ़ स्टंप के बाहर, हाथ खोलने का मौका, शानदार चौका। अभिषेक सिंह बघेल, बहुत ही शानदार स्ट्रोक ऑफ़ स्टंप के बाहर ओवर पिच गेंद जिसे कवर पॉइंट के फील्डर के ऊपर से उछाल दिया। विक्की के ऊपर से ये शॉट, चार रन दिलाता हुआ अभिषेक को खाता खोला उन्होंने अपना और BUCHKE CONSTRUCTION का भी खाता खोला। चार पर BUCHKE CONSTRUCTION, एक विकेट के नुकसान पर। कवर्स पर फील्डर थोड़ा सा आगे, catching position number thirty three. बार राउंड द विकेट, पैर पर गेंद टकराती हुई डॉट बॉल के साथ प्रेशर बढ़ाने की कोशिश मयंक के द्वारा। मयंक जानते हैं कि शुरुआती दो ओवर कितने महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये दो ओवर पावर प्ले के रहेंगे जिसमें केवल दो फील्डर सर्कल के बाहर खड़े किए जा सकते हैं। आपस में थोड़ी सी बातचीत, एक दूसरे को हौसला दिया राहुल रावत और अभिषेक सिंह बघेल ने, चंदेल ने। एक और बढ़िया बॉल हाफ वाली पर लेकर ड्राइव किया, कवर्स की तरफ एक रन मिल पाएगा। थोड़ा सा वाइडिश खड़ा किया गया है मिड ऑफ के फील्डर को, एक सिंगल रन आया। पहला ओवर पूरा, पहले ओवर के बाद स्कोर है पाँच रन, एक विकेट के नुकसान पर। इस मुकाबले के कश्मकशपूर्ण होने की पहले से ही अपेक्षा की जा रही थी और वही सब कुछ मैदान पर घटित होता हुआ अंकुर खेल मैदान पर the Dangal story presents Bhopal premier league दूसरा प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला। एक प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला आज दिन में खेला गया था जिसमें अंकुर क्लब ने रेड अलर्ट इलेवन को 40 रनों से पराजित किया, एक बड़े मार्जिन से हराकर आत्मविश्वास के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ क्वार्टर फाइनल में जगह बना ली है। गौरव दूसरे बॉलर, पावर प्ले का अंतिम ओवर, गौरव का पहला ओवर। बल्लेबाजी के सिरे पर चंदेल इस बार फ्लिक करने की कोशिश, पैरों पर आती हुई गेंद, डॉट बॉल और बहुत जोरदार तालियाँ बजती हुई। मैदान पर WEEKEND WARRIORS के समर्थक बड़ी संख्या में उपस्थित हैं। शानदार बॉलिंग, ज्यादा जगह नहीं दी, राउंड द विकेट गेंद को फेंका, जिसे थोड़ा सा झुकते हुए स्क्वायर लेग की तरफ खेलने की कोशिश की गई, लेकिन कोई रन नहीं मिला इस गेंद पर। फिर से वही बॉल, विकेट कीपर चूके, एक रन के लिए दौड़ लगाई दोनों बैट्समैनों ने। लेग बाय का सिग्नल अंपायर की ओर से। अभिषेक और राहुल रावत विकेट पर हैं। BUCHKE CONSTRUCTION इस एक अतिरिक्त रन के साथ छह रन।
एक विकेट पर। और अब राहुल रावत, जिनसे बहुत उम्मीदें हैं कि आज एक अच्छी पारी वे खेलेंगे टीम के लिए। बहुत ही तेज गति से रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं BUCHKE CONSTRUCTION में। और हवाई शॉट और सीधे मिड ऑन के फील्डर की तरफ ज़्यादा जगह नहीं ढूंढ पाए। शॉट तो बढ़िया खेला था, लेकिन एक अतिरिक्त फील्डर वहां पर लगाया गया है। पीछे उनके लॉन्ग ऑन पर फील्डर, यदि बगल से गेंद निकलती तो शायद गेंद को नहीं रोक पाते कोई भी फील्डर। धीमी गेंद, फुल टॉस, खराब गेंद मिड विकेट पर छह रन के लिए भेज दिया। खराब गेंद को सही नसीहत दी राहुल रावत ने, अपना खाता खोला राहुल ने दूसरी गेंद पर ही। पहली गेंद मिड विकेट के फील्डर की तरफ गई थी, लेकिन दूसरी गेंद सीधी सीमा रेखा के बाहर। BUCHKE CONSTRUCTION बारह रन एक विकेट। एक दूसरे पर दबाव बनाने की रणनीति और देखना है कौन कामयाब हो पाता है। पहले दो ओवर पावर प्ले के और BUCHKE CONSTRUCTION इस समय बारह एक विकेट के नुकसान पर। वहां दो ओवर में अट्ठाईस रन बना लिए थे WEEKEND WARRIORS ने। इस बार धीमी गेंद, miss time shot, mid off का फील्डर गेंद के नीचे और साथ में दो तीन खिलाड़ी आए। बढ़िया बॉलिंग गौरव की, थोड़ा सा गेंद की लंबाई को कम किया, धीमे गेंद रखा, शॉट खेलने पर मजबूर किया राहुल रावत को। राहुल रावत कॉट पदम, बोल्ड गोविंद गौरव, छह रन। बहुत ज्यादा उत्साहित हैं समर्थक जो WEEKEND WARRIORS के लिए समर्थन में यहां पर आज बैठे हुए हैं। बारह पर दो, मुश्किलें बढ़ती हुई BUCHKE CONSTRUCTION के लिए। धनवंत सिंह अड़तीस मैच छह सौ सैंतालीस रन, अट्ठाईस दशमलव एक तीन का एवरेज है उनका। और ये दर्शक जो पूरे मनोयोग के साथ इस मुकाबले को देख रहे हैं, प्रसन्न हैं अपनी टीम के प्रदर्शन से, जिनके सपोर्ट में वे यहाँ उपस्थित हैं अंकुर खेल मैदान भोपाल पर, जहां पर the Dangal story presents Bhopal premier league 2024 का सातवां दिन है। तीन दिन और बचे हैं। कल प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला, फिर क्वार्टर और फिर फाइनल। एक और शॉर्ट गेंद, डॉट बॉल जैसे ही आती है तो खुशी WEEKEND WARRIORS के समर्थकों की देखते ही बनती है। एक डॉट बॉल और स्कोर दो ओवर के बाद बारह रन। कुल सात रन इस ओवर में बने, एक विकेट खोया टीम ने। दो ओवर में दो बॉलर्स ने बॉलिंग की और दोनों ही सफल रहे विकेट लेने में। मयंक ने एक ओवर में पांच रन देकर एक विकेट लिया, गोविंद गौरव ने एक ओवर में छह रन देकर एक विकेट लिया। और जैसा मैंने बताया, WEEKEND WARRIORS ने अपने पहले दो ओवर में अट्ठाईस रन बनाए थे, पहले में बारह, दूसरे में सोलह, लेकिन यहाँ जवाबी पारी खेल रही है BUCHKE CONSTRUCTION। लक्ष्य उन्हें मालूम है। यहाँ से बचते हैं पांच ओवर यानी तीस गेंदें और सत्तर रन की चुनौती BUCHKE CONSTRUCTION के सामने।
रितेश 8.21 की इकोनॉमी, एक अच्छे ऑलराउंडर, आज बहुत अच्छी बल्लेबाजी की, 22 रन बनाकर नाबाद रहे, 10 गेंदों का सामना किया था रितेश ने। पहली गेंद पैरों पर, जिसे मिड विकेट की तरफ खेला, फील्ड में फैलाव लिया जा सकता है। पावर प्ले पूरा हो चुका है। Deep mid wicket, deep square leg, long on, ये तीन फील्डर ऑन साइड पर सीमा रेखा पर तैनात किए गए हैं। एक सिंगल रन, कोई परेशानी नहीं WEEKEND WARRIORS को इस तरह के सिंगल से। BUCHKE CONSTRUCTION पहुंचा तेरह पर, दो विकेट खो दिए हैं। Over the wicket bowling, round the wicket bowling, left handed bowler, बहुत तेज गेंद, विकेट कीपर को भी समझ नहीं आई कि गेंद किस तेजी के साथ निकली। समर्थन बढ़ता जा रहा है WEEKEND WARRIORS का, समर्थक प्रसन्न है, प्रशंसक प्रसन्न है। ये देखें आप किस तेजी के साथ गेंद गई थी, थोड़ा सा घूमती हुई गेंद, शफल होते हुए ऑफ स्टंप की तरफ आ जाते हैं बल्लेबाज, सामना करते हुए रितेश का। बाहर पटकी हुई गेंद आराम से मिड विकेट की तरफ खेला, शॉर्ट गेंद, और जो खुशियां का इंतजार था BUCHKE CONSTRUCTION को, वो खुशियां लेकर आए। धनवंत के बैट से यह शॉट आया। धनवंत पहुंचे छह पर, तीन गेंदें खेली हैं, एक छक्का लगाया, उन्नीस पे दो, तीसरा ओवर। धनवंत के बैट से निकला हुआ शॉट BUCHKE CONSTRUCTION के लिए थोड़ा खुशियां लेकर आया, दबाव हटाते हुए बॉलर का। Left arm round the wicket, low full toss, long off पर फील्डर जंप किया लेकिन गेंद को नहीं रोक पाए। बहुत अच्छी कोशिश, बहुत बढ़िया कोशिश। चार रन का इशारा अंपायर के द्वारा, लेकिन ये तालियां बज रही हैं उस खिलाड़ी के लिए। भले ही समर्थक वहां पर WEEKEND WARRIORS के हैं, लेकिन इस अच्छे खेल की सराहना उन्होंने की एक अच्छे दर्शकों के तौर पर। BUCHKE CONSTRUCTION तेईस पर दो, धनवंत पहुंचे दस पर, एक चौका एक छक्का उनके बैट से। दस पर नाबाद धनवंत, उनके साथ अभिषेक सिंह खेल रहे हैं छह के व्यक्तिगत स्कोर पर। बॉलर रितेश, एक और हवाई fire, miss time shot, covers का फील्डर दौड़ा गेंद के पीछे, बहुत ही बढ़िया कैच, पीछे की तरफ जाते हुए इस कैच को संभाला। लगभग दस बारह कदम दौड़े लेकिन कोई गलती नहीं की। BUCHKE CONSTRUCTION दिक्कत में, तीन विकेट पर तेईस रन।
धनवंत की पारी समाप्त हुई। Caught Govind Gaurav, bowled Ritesh, दस रन, पाँच गेंद खेली, एक चौका, एक छक्का लगाया, चार मिनट बल्लेबाजी की, तेईस पर तीन। अभी भी एक गेंद इस ओवर की बाकी है। करंट रन रेट है 8.12 धीरे से ऊपर लेकर आए हैं रन रेट को। और नंबर पाँच पर बैटिंग के लिए आ रहे हैं एक और ऑलराउंडर BUCHKE CONSTRUCTION के क्षितिज सिंह। तिरासी रन पाँच मैचेस में सत्ताईस पॉइंट सिक्स सेवन का उनका एवरेज। दूसरा प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला इस टूर्नामेंट का। बढ़िया बॉलिंग, पैरों पर गेंद, डाउन द विकेट गेंद को खेला। जब तक लॉन्ग ऑन के फील्डर गेंद को उठाएँ, फील्ड करें, थ्रो करें नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर एक रन बनाकर स्ट्राइक अपने पास रखी क्षितिज ने। ओवर पूरा हुआ। तीन ओवर के खेल के बाद स्कोर है चौबीस रन। बारह रन इस ओवर में आए। तीन ओवर तीन विकेट चौबीस रन। क्षितिज सिंह पहली गेंद एक कोण बनाती हुई ऑफ स्टंप पर पिच होने के बाद बाहर की तरफ निकली। बड़ा शॉट लेने की कोशिश गोविंद गौरव की इस गेंद पर, लेकिन गेंद और बल्ले का कोई संपर्क नहीं। स्कोर अभी भी चौबीस पे तीन। और अब हवा में गेंद, गेंदबाज ने सबको हटाया, खुद गेंद के नीचे पहुँचे। कॉट एंड बॉल के साथ क्षितिज सिंह को आउट किया गया। BUCHKE CONSTRUCTION चौबीस रन चार विकेट के नुकसान पर। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद जिसे मिड विकेट की तरफ खींचना चाहते थे, जिस प्रयास में गेंद बैट के एज पर लगी और आराम से कैच पकड़ा अपनी ही गेंद पर गोविंद गौरव ने। Kshitij Singh caught and bowled Govind Gaurav.
एक रन बनाया क्षितिज ने, तीन गेंदें खेली। नए बैट्समैन फुरकान, एक और ऑलराउंडर BUCHKE CONSTRUCTION के। अच्छा खेल दिखाया है अभी तक इस Bhopal Premier League में और ये समर्थक जो बहुत ज़्यादा प्रसन्न है अपनी टीम के प्रदर्शन से। WEEKEND WARRIORS इक्यासी रन बनाए सात ओवर में और जवाबी पारी में BUCHKE CONSTRUCTION को उन्होंने बहुत दिक्कत में डाल दिया है। चौबीस रन चार विकेट की स्थिति में। राउंड द विकेट, गेंद को खेला स्क्वायर लेग पर, फील्डर वहाँ पर खड़े थे, केवल गेंद को देखते रहे। छह रन वाला शॉट फुरकान के बैट से, बहुत ही एफर्टलेस शॉट, पैरों पर गेंद मिली और गेंद को टर्न किया स्क्वायर लेग बाउंड्री पर। फ्लैट शॉट, छह रन। फुरकान ने खाता खोला छह रन के साथ। BUCHKE CONSTRUCTION तीस रन चार विकेट पर। फिर से उसी दिशा की गेंद लेग स्टंप के बहुत बगल से गुजरी, वाइड का संकेत आया अंपायर की ओर से। अतिरिक्त रनों की संख्या में इजाफा हुआ दो, और ये रिव्यू लिया गया है WEEKEND WARRIORS के कप्तान द्वारा। दो रिव्यू हैं आपके पास। ये पहला रिव्यू इस मैच में लिया है WEEKEND WARRIORS के कप्तान ने। जो गेंद अंपायर ने वाइड डिक्लेयर की थी उसे चेक किया जा रहा है टीवी अंपायर के द्वारा। इसी बीच हमारे पास समय है, हम आपको बता दें जो प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबले के लाइनअप्स हैं। डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब का मुकाबला होगा के के ट्वेंटी नाइन तारिक इलेवन भोपाल से। जे जे लॉयंस खेलेगी लाला नदीम इलेवन से, जिसने अभी अभी क्वालिफाई किया ग्रुप सी से। पैराडाइज इलेवन और आरसीसी बनखेड़ी के बीच एक रोमांचक मुकाबला आप देख सकेंगे। एचएम एकता शाहरिक इलेवन खेलेगी जीशान इलेवन से। मोक्ष इलेवन का मुकाबला होगा डीसीसी डबराल से। और एस के एंटरप्राइजेज, जिसने सी वन पूल सी से पहले स्थान पर रहते हुए प्री क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई किया है, शिव शक्ति इलेवन से मुकाबला खेलेगी। शिव शक्ति इलेवन की टीम वो है जिसने दो बार इस टूर्नामेंट में सौ से ज़्यादा रन बनाए हैं। एक सौ उनतीस और एक सौ चौदह ये उनका स्कोर है। और वाइड का सिग्नल अंपायर की ओर से जो टीवी अंपायर हैं उन्होंने देखकर बताया कि वाइड जो फील्ड अंपायर ने दी है वो सही है। तो वाइड के साथ एक रन जुड़ेगा BUCHKE CONSTRUCTION के लिए और एक अतिरिक्त गेंद फेंकनी पड़ेगी गेंदबाज को। फुरकान छह रन बनाकर खेल रहे हैं, गेंदबाजी कर रहे हैं इस समय गोविंद गौरव, दूसरा ओवर है उनका। फुरकान पर निगाहें, दबाव को हटाने में कितने सफल हो पाते हैं। इकतीस पे चार, round the wicket bowling, long off long on, बिल्कुल सामने बल्लेबाज के बाउंड्री लाइन पर। डीप स्क्वायर लेग पर एक फील्डर, एक शॉर्ट फाइन लेग पर फील्डर, डीप मिड विकेट पर एक फील्डर।
हवा में गेंद, फुरकान का शॉट, कोई फील्डर गेंद के नीचे आएगा या नहीं? लॉन्ग ऑन के फील्डर ने कोई गलती नहीं की। पांचवा विकेट गिरा। आधी टीम आउट हुई BUCHKE CONSTRUCTION की। स्कोर है उनका 31 रन। खुशियाँ WEEKEND WARRIORS के खाते में निरंतर आती जा रही हैं। गेंदबाज गोविंद गौरव, जिन्होंने दूसरा विकेट अपना चटकाया। गौरव राजपूत आए हैं बल्लेबाजी के लिए। सौरभ राजपूत, सौरभ राजपूत ने कैच पकड़ा। फुरकान की पारी समाप्त हुई। 6 रन बनाए उन्होंने। बैटिंग के लिए गौरव राजपूत, 31 रन 5 विकेट। और आते से ही ऑन साइड पर मिड विकेट पर गेंद को खेला, पैरों पर गेंद बाउंड्री के बाहर, 6 रन। पूरा प्रयास मिड विकेट के फील्डर का, लेकिन गेंद में इतनी तेजी थी और इतनी दूरी थी कि उन्हें पार करती हुई बाउंड्री के बाहर पहुँची। स्कोर पहुँचा 37 पर। एक छक्का फुरकान ने लगाया, एक छक्का गौरव ने लगाया और अपना खाता दोनों ही बैट्समैनों ने छक्का लगाकर खोला है। 37 पे 5 चौथे ओवर में। फिर से पैरों पर गेंद, अपने फॉलो थ्रू में शरीर गेंद की लाइन में लगाया, यह लग गया। गेंद बहुत तेजी के साथ आई। गौरव, गोविंद गौरव ने अपना ओवर पूरा किया। 2 ओवर की बॉलिंग, कोई मेडन नहीं। 19 रन देकर 3 विकेट उन्होंने चटकाए हैं। 37 पे 5, 13 रन वाला ओवर। हर ओवर में रन संख्या बढ़ती जा रही है। अभी हालाँकि मैच खुला हुआ है, क्योंकि ऐसी स्थिति से ही गेंद परिवर्तित होता है, किसी टीम की ओर झुकता है मुकाबला। हालाँकि अभी थोड़ा सा मुकाबला WEEKEND WARRIORS की तरफ झुका हुआ, उनके समर्थक प्रसन्न हैं। 18 गेंदें, उस पर 45 रन की चुनौती BUCHKE CONSTRUCTIONS के सामने। मुश्किल परिस्थितियाँ। फुरकान 6 रन बनाकर आउट हुए, गौरव खेल रहे हैं 6 पर, और अभिषेक सिंह बहुत देर बाद बैटिंग का मौका उनके पास आया है। बॉलिंग के लिए हर्ष, पांचवा ओवर।
पाँचवें ओवर की शुरुआत हर्ष के सामने बॉलर हैं क्षितिज रितेश। पहला ओवर हर्ष आए हैं बॉलिंग के लिए। ऑन साइड पर आराम से गेंद को खेलकर एक रन जमा किया अपने लिए, अपनी टीम के स्कोर में इजाफा किया। स्कोर पहुँचा BUCHKE CONSTRUCTION का 38 रनों पर। सात पर अभिषेक। जगह पर खड़े खड़े शॉर्ट ऑफ गुड लेंथ गेंद जो पिच होने के बाद थोड़ा ऊपर उठ रही थी, वाइड का इशारा थोड़ा देर बाद अंपायर ने किया और गेंदबाज जानते थे कि गेंद उन्होंने कहाँ पर पिच कर दी है। एक अतिरिक्त रन खाते में जुड़ता हुआ स्कोर पहुँचा इस एक्स्ट्रा के साथ 39 फॉर 5। बिल्कुल हवा में गेंद लॉन्ग ऑफ पर सीधा फ्लैट शॉट फील्डर के हाथ में जाता हुआ छठा बल्लेबाज आउट किया WEEKEND WARRIORS के गेंदबाजों ने। BUCHKE 11 BUCHKE CONSTRUCTION 39 पर 6। हर्ष ने आते से ही कामयाबी दिलाई और जो टीम परेशानी में पड़ी हुई थी उसे और ज्यादा परेशानी में डाल दिया। BUCHKE CONSTRUCTION 39 run 6 wicket के नुकसान पर मुकाबले में और ज्यादा गिरफ्त अपनी बढ़ाते जा रहे हैं WEEKEND WARRIORS के खिलाड़ी। पांचवा ओवर 6 विकेट खो दिए हैं। तालियाँ बजती हुई शानदार प्रदर्शन के लिए लॉन्ग ऑफ पर फील्डर पदम ने कैच किया हर्ष की गेंद पर और अभिषेक, दूसरे अभिषेक हैं इस टीम में, वे आए हैं अब बैटिंग के लिए। अंकुर खेल मैदान, the Dangal story presents Bhopal premier league, सातवां दिन, तीन दिन और बाकी बचे हैं प्री क्वार्टर, क्वार्टर और फाइनल मुकाबलों वाले दिन। बाएँ हाथ के बल्लेबाज अभिषेक, तेज गेंद मिड विकेट की तरफ गेंद को खेला और गेंद बाउंस के साथ बाउंड्री के बाहर चली गई। फील्डर जा रहे थे गेंद को देखने के लिए कि गेंद टप्पा खाने के बाद वे रोकेंगे, लेकिन बाउंस जो था वो उन्हें पार करता हुआ, विक्की को पार करता हुआ बाउंड्री के बाहर। विकेट कीपर थोड़ा सा चिंतित होते हुए वे कह रहे हैं कि विक्की को गेंद के ऊपर पहुँचना था। चौका अभिषेक यादव के बैट से। टीम का स्कोर 43, 6 विकेट। मुश्किल BUCHKE CONSTRUCTION के सामने 82 रन बनाने हैं इस मैच को जीतने के लिए।
अभी आधे रास्ते पर टीम पहुँची है। एक और बढ़िया बॉल आगे निकल कर आए, गेंद की दिशा को बदला, बल्ले के बाहरी किनारे से गेंद लगी, विकेट कीपर ने गेंद को नीचे जाती हुई गेंद को कलेक्ट किया और डॉट बॉल के साथ BUCHKE CONSTRUCTION के स्कोर को पहुँचाया 43 फॉर 6, 4.4 ओवर्स के बाद। आराम से दो टप्पे के बाद लॉन्ग ऑन के फील्डर की तरफ पहुँचता हुआ शॉट और सेकंड बाउंस के बाद गेंद काफ़ी ज़्यादा नीची थी, लेकिन तारीफ करनी होगी लॉन्ग ऑन के फील्डर की जिन्होंने बहुत सफाई से गेंद को फील्ड किया। एक सिंगल और आया, अभिषेक पहुँचे 5 पर। BUCHKE CONSTRUCTION 6 wicket पर 44 रन। पाँचवें ओवर की लास्ट बॉल, अभिषेक सिंह सामने, फुल टॉस बॉल, कनेक्शन नहीं आ पाया, शॉर्ट फाइन लेग के फील्डर ने गेंद को फील्ड किया, तब तक एक रन दौड़ा दोनों बल्लेबाजों ने, ओवर पूरा हुआ। 5 ओवर के खेल के बाद स्कोर है 45, 6 विकेट के नुकसान पर। ये ओवर 8 रन वाला था, 5 ओवर में 45 और पहले बल्लेबाजी में 5 ओवर में 57 रन स्कोर था WEEKEND WARRIORS का। और यहाँ से बचते हैं बारह गे-, बारह गेंदों पर 37 रन। अभी भी मुकाबला खुला हुआ है, किसी भी टीम की तरफ ये मुकाबला जा सकता है। एक अच्छे ओवर की ज़रूरत है BUCHKE CONSTRUCTION को और एक ही अच्छे ओवर की ज़रूरत है WEEKEND WARRIORS को। ये ओवर इंपॉर्टेंट रहेगा इस, अ, प्री क्वार्टर फाइनल मैच के लिए, क्योंकि रिजल्ट बहुत कुछ निर्भर करेगा इस ओवर में। जितने ज़्यादा रन इस ओवर में बचेंगे, लास्ट ओवर में WEEKEND WARRIORS का जो भी गेंदबाज आएगा निश्चित तौर पर वह दबाव में रहेगा गेंदबाजी के लिए, क्योंकि उसको कितने रन सेव करने होते हैं इस ओवर के बाद वो डिसाइड होगा। छठा ओवर, पहली गेंद बहुत तेज बल्ले के नीचे से गुजरती हुई रन आउट का मौका हो सकता है, नॉन स्ट्राइकिंग एंड की तरफ थ्रो और तीसरे अंपायर की तरफ इशारा किया फील्ड अंपायर मोहम्मद रफ़ी ने। कोई भी चांस वे नहीं लेना चाहते, क्योंकि जब आपके पास संसाधन हैं तो उनका उपयोग किया जाए। tenniscricket.in YouTube channel जिसकी सब्सक्राइबर्स या जिसका परिवार 19 लाख लोगों से ज़्यादा का परिवार है, उस पर सीधा प्रसारण चल रहा है। The Dangal story presents Bhopal premier league 2024 का आज सातवां दिन है इस टूर्नामेंट का। आज के दिन का अंतिम मैच, दूसरा प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला बहुत ही रोमांचक स्थिति में है। रन आउट के लिए तीसरे अंपायर का निर्णय बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अंपायर रफ़ी ने रेफर किया है यह डिसीजन, उनका अपना निर्णय।
जो बल्लेबाजी रही है, मयूर बगैर खाता खोले आउट हुए, राहुल रावत ने छह बनाए, अभिषेक सिंह नॉट आउट हैं आठ रन बनाकर, एकमात्र डबल फिगर में पहुँचने वाला बल्लेबाज धनवंत सिंह दस रन, एक पर आउट हुए क्षितिज सिंह, फुरकान छह रन बनाकर आउट हुए, गौरव भी छह रन बनाकर आउट हुए, अभिषेक यादव विकेट पर हैं जो पाँच रन बनाकर खेल रहे हैं। हर्ष, पार्थ, गोविंद और मयंक से बॉलिंग कराई गई है। पाँच ओवर के बाद स्कोर 45, छह विकेट के नुकसान पर। छठे ओवर की पहली गेंद जिस पर रन आउट के लिए अपील की गई, अंपायर ने उस अपील को स्वीकारा और रेफर किया है डिसीजन अपना टीवी अंपायर के लिए, जो अलग अलग एंगल से देखकर अपना डिसीजन देंगे कि बैट्समैन आउट है या नहीं आउट है। हर्ष और गोविंद गौरव ये गेंदबाज हैं पिछले ओवर्स में जिन्होंने गेंदबाजी की है। पहला ओवर पाँच रन वाला था BUCHKE CONSTRUCTION के लिए, दूसरा ओवर सात, तीसरा ओवर बारह रन, चौथा ओवर तेरह रन वाला, लेकिन जो पांचवा ओवर था वो केवल आठ रन वाला, जिसके कारण जो करंट रन रेट है उनका नौ रन प्रति ओवर। पूरी टीम tenniscricket.in की मल्टी सेटअप कैमरे के माध्यम से भोपाल में उपस्थित है। The Dangal Stories presents Bhopal Premier League 2024 का लाइव टेलीकास्ट उनके द्वारा किया जा रहा है और जिसे विश्व के कोने-कोने में जो खेल प्रेमी हैं वो देख रहे हैं। और जो स्कोरिंग है वो हो रही है क्रिक हीरोज ऐप पर। नॉट आउट, एक सिंगल, इस गेंद पर एक सिंगल आया। पाँच दशमलव एक ओवर के बाद स्कोर है छियालीस रन छह विकेट के नुकसान पर। मुश्किल में पड़ी हुई टीम, ये ओवर इंपॉर्टेंट है। अभिषेक यादव तीन गेंदों पर पाँच रन, भरोसा उनके ऊपर BUCHKE CONSTRUCTION को। कुछ चमत्कारिक स्ट्रोक अपने बल्ले से निकालेंगे। विक्की डीप मिड विकेट पर बाईं तरफ जाते हुए देखना है फाइन लेग के फील्डर को और ज्यादा विकेट कीपर के नजदीक किया। तेजी के साथ बल्ला घुमाया, वाइड का रन आया टीम के लिए। स्कोर पहुँचा सैंतालीस रनों पर। एक बॉल काउंट हुई है इस ओवर में लीगल डिलीवरी और एक वाइड का रन और दो रन आए हैं अभी तक इस ओवर में। स्कोर 47। हवाई फायर, बहुत ही ऊँचा, बहुत लंबा छक्का आएगा बैट से अभिषेक यादव के। 50 रन पूरे BUCHKE CONSTRUCTION के, तिरपन रन छह विकेट के नुकसान पर।
पाँच दशमलव दो ओवर में तिरपन रन बनाए। उसके पहले चार ओवर में पचास रन अपने पूरे किए थे WEEKEND WARRIORS ने। मुकाबला रोमांचक स्थिति में आता हुआ तिरपन छह विकेट पर। राउंड द विकेट, शॉर्ट गेंद हवा में शॉट, मिड विकेट पर फील्डर विक्की वहाँ पर कोई गलती नहीं की कैच को पकड़ने में। काफी ज्यादा शॉर्ट गेंद थी जिसे बहुत तेज खेलना चाहते थे, लेकिन टाइमिंग सही नहीं आ पाई। BUCHKE CONSTRUCTION सातवां विकेट खोया, खराब शॉट और विकेट जाता हुआ BUCHKE CONSTRUCTION का तिरपन पे सात। बहुत ज्यादा शॉर्ट गेंद मिल गई थी अभिषेक यादव को, लेकिन उसे सही तरह से बाउंड्री के पार नहीं पहुँचा पाए। और विक्की जो बहुत देर से इंतजार कर रहे थे, एक अच्छा कैच उन्होंने पकड़ा, टीम को सपोर्ट किया इस अच्छे कैच के साथ। तिरपन पे सात, साढ़े पांच ओवर हुए हैं, अभी भी नौ गेंदें बाकी। अनुराग बुचके बैटिंग के लिए जो विकेट कीपिंग कर रहे थे अब मैदान पर आए हैं। अभिषेक आउट हुए, कॉट विक्की बोल्ड रितेश ग्यारह रन। दूसरे बल्लेबाज जो दोहरी रन संख्या में आए धनवंत सिंह के बाद। हल्के से टैप किया, बैकवर्ड पॉइंट की तरफ गेंद पहुँची, स्टंप पर निशाना, लेकिन एक रन मिल पाया नए बैट्समैन अनुराग बुचके को। एक रन बनाने के साथ अपना खाता खोला अनुराग बुचके ने। टीम का स्कोर पहुँचाया चौवन, सात विकेट के नुकसान पर। दो गेंदें और बाकी बची हैं इस ओवर की। इन दो गेंदों पर देखना है कितने रन और जोड़ते हैं BUCHKE CONSTRUCTIONS के बल्लेबाज। बाहर धीमी गेंद, रन बनाने से रोकते हुए बढ़िया प्रदर्शन, तेज गेंदें, धीमी गेंदें, चतुराईपूर्ण गेंदबाजी। और वहाँ समर्थक बहुत ज्यादा खुश हैं जो देर रात तक इस मुकाबले को देख रहे हैं। इस मैदान पर बड़ी संख्या में दर्शक। शॉर्ट गेंद बैकफुट पर जाकर पुल किया, फील्डर के पास सीधा शॉट। आठवां झटका, WEEKEND WARRIORS ड्राइविंग सीट पर। BUCHKE CONSTRUCTION चौवन पे आठ।
केवल दो ही ओवर बुचके कंस्ट्रक्शन के लिए ऐसे थे जिसमें उन्होंने 10 से ज़्यादा रन बनाए। तीसरा ओवर जिसमें 12 बने, चौथा ओवर जिसमें 13 रन बने। उसके अलावा पहले और दूसरे ओवर में पाँच और सात और अभी अभी पाँचवें और छठे ओवर में आठ और नौ रन। लास्ट ओवर जीतने के लिए चाहिए सैंतीस, अट्ठाईस रन, छह बॉल अट्ठाईस रन। संभव तो है, लेकिन उसे संभव करना बैट्समैनों के हाथ में। चौवन पे आठ। पहली गेंद कट किया, दो फील्डर के बीचों बीच एक रन मिल पाएगा अनुराग बुचके को। बॉलर्स नेम कपिल। पाँच गेंदें, सत्ताईस रन। बाएँ हाथ के बैट्समैन जावेद। देखना है क्या कुछ चमत्कार हो पाता है या नहीं इस मुकाबले में। छह दशमलव एक ओवर के बाद पचपन पे आठ। बुचके कंस्ट्रक्शन। दूसरा प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला अपने समाप्ति पर पहुँच चुका है, लेकिन अभी भी सभी की निगाहें मैदान पर। कपिल की गेंद, हवाई शॉट, मिड विकेट पर फील्डर गेंद के नीचे जंप किया, कैच को लपका। हाथ से गेंद छिटक गई, लेकिन विक्की ने उनकी तारीफ़ की इस समय कोई अतिरिक्त रन उन्होंने नहीं खर्च किया। स्कोर अभी भी पचपन पे आठ, छप्पन पे आठ, चार गेंदों पर छब्बीस। हवा में शॉट लॉन्ग ऑन पर फील्डर, गेंद का निशाना बिल्कुल स्टंप पर। अनुराग आउट हुए, नौवां झटका लगा बुचके कंस्ट्रक्शन को छप्पन की रन संख्या पर। बहुत ही बढ़िया थ्रो, बहुत बढ़िया स्टंप पर सीधी गेंद लगाई। तीन गेंदें बाकी बची हैं और जीतने के लिए 26 रनों की ज़रूरत, ज़्यादा से ज़्यादा 18 रन बन सकते हैं, यानी औपचारिकता बाकी है इस मुकाबले में। अंतिम बल्लेबाज मैदान पर भेजे जा रहे हैं, नौ विकेट गिरे हैं, स्कोर है छप्पन run. Last batsman Saurabh, non striking end पर है सौरभ, स्ट्राइकिंग एंड पर जावेद।
एक एक रन से कुछ होने वाला नहीं है। अब स्कोर पहुँचा 57 नौ विकेट के नुकसान पर। Buchke Construction जिन्होंने जवाबी पारी खेली थी, लेकिन कभी भी ऐसा नहीं लगा कि वे मैच में बने हुए हैं। एक एक करके उनके बल्लेबाज आउट होते रहे और यही वजह रही कि इस मुकाबले में ज्यादा कुछ उनके लिए नहीं रह गया। इस बार हवा में शॉट लॉन्ग ऑन बाउंड्री की तरफ जाता हुआ गेंद बाउंड्री के बाहर, चार रन। स्कोर पहुँचा इस चार रन के इजाफे के साथ। 61। एक और शॉट, इस बार फील्डर ऐसा लगता है कि केवल खुशियाँ मना रहे थे, ज्यादा गेंद को रोकने की कोशिश नहीं की। 65 कुल स्कोर पहुँचा, 11 रन अंतिम ओवर में बने और इस मुकाबले को अपने नाम पर किया। 16 रनों से जीतकर क्वार्टर फाइनल मुकाबले में प्रवेश किया है WEEKEND WARRIORS की टीम ने। बहुत बहुत बधाई WEEKEND WARRIORS को। और मैन ऑफ द मैच के लिए चलते हैं और उनके पास man of the match Ritesh. Man of the match हैं रितेश WEEKEND WARRIORS के। आपके लिए ट्रॉफी इंतजार कर रही है, आप कृपया मैन ऑफ द मैच का जो स्टेज है वहाँ पर आ जाएँ। Ritesh man of the match from WEEKEND WARRIORS।